नमस्कार, वीडियो बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। पेश है आज के मुख्य समाचार।
भारत सरकार के नमो ड्रोन दीदी योजना के माध्यम से राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स लिमिटेड ने अमरावती जिले के चांदूर बाजार तहसील में आने वाले शिरसगांव कस्बा ग्राम निवासी कल्पना विनोद वानखडे को महिला ड्रोन पायलट के रूप में चयनित किया है। कल्पना जिले की पहली महिला है जिन्हें यह बहुमान मिला है। कभी अकेली बाहर न निकलने वाली कल्पना वानखडे का पुणे सावड़वड़ जाने के बाद समय का बंधन और अनुशासन में दस दिवसीय प्रशिक्षण हुआ। थियरी और प्रात्यक्षिक के सत्तर प्रतिशत अंक लेकर उसने परीक्षा उत्तीर्ण की और आखिरकार ड्रोन पायलट हुई। पश्चात गरुड़ा कंपनी ने ड्रोन की तकनीकी बातों का तीन दिवसीय प्रशिक्षण सातारा फलटन में दिया। ड्रोन के माध्यम से पारंपरिक खेती को आधुनिकता का जोड़ यह संकल्पना प्रधानमंत्री Narendra MOdi की थी। महिला सक्षमीकरण कृषि विकास की कमान महिलाओं को सौंपी। कृषि क्षेत्र को तकनीकी ज्ञान का जोड़ देकर इसमें महिला अव्वल रह सकती है, ऐसा प्रधानमंत्री Narendra MOdi का विश्वास सार्थक साबित हुआ। आज महिला किसी भी क्षेत्र में कम नहीं है। नए तकनीकी ज्ञान को आत्मसात कर महिला सक्षमीकरण को मजबूतीकरण प्राप्त हुआ है। एग्रीकल्चर ड्रोन छिड़काव प्रशिक्षण पूर्ण कर अमरावती जिले की पहली ड्रोन दीदी बनने का बहुमान कल्पना वानखडे को प्राप्त हुआ। शैक्षणिक पात्रता और बचत समूह में रहना इसमें अनिवार्य था। ड्रोन के माध्यम से फवारनी किए जाने से किसानों के आर्थिक और समय पर आने वाले नैसर्गिक संकट पर मात किया जा सकेगा। संपूर्ण देश के एक हजार उन्यासी ड्रोन दीदी में अमरावती जिले की पहली प्रमाणित महिला ड्रोन पायलट के रूप में कल्पना वानखडे को नमो ड्रोन दीदी स्वामित्व प्रमाण पत्र देकर प्रधानमंत्री Narendra MOdi और भारत सरकार उर्वरक विभाग के हाथों सम्मानित किया गया, जिससे कल्पना को नई पहचान मिली है। चांदूर बाजार तहसील की कल्पना वानखडे के इस चयन पर विधायक बच्चू कड़ू ने कहा कि कल्पना ताई यह जिले की पहली महिला किसान है जिन्हें ड्रोन पायलट के रूप में नियुक्त किया गया है। उन्हें कल्पना के इस कार्य पर अभिमान है। कडू ने उन्हें भविष्य के लिए शुभकामनाएं भी दी है। लोकसभा चुनाव का शनिवार को बिगुल बजने और आचार संहिता लागू होते ही अमरावती शहर सहित जिले के ग्रामीण क्षेत्र में लगे राजनीतिक नेताओं के होर्डिंग और बैनर को निकालने की कार्रवाई शुरू हो गई है। मनपा क्षेत्र में मध्यरात्रि से मनपा के चुनाव विभाग और अतिक्रमण तोड़ू दस्ते ने पुलिस बंदोबस्त में यह कार्रवाई शुरू कर दी। इस कार्रवाई के तहत विभिन्न मार्ग चौराहे और पार्टी के कार्यालयों पर लगाए होर्डिंग और बैनर हटाए जाएंगे। ग्रामीण क्षेत्र में नगर परिषद प्रशासन द्वारा यह कार्रवाई शुरू कर दी गई है। आगामी लोकसभा चुनाव के मद्देनजर शहर Congress कमेटी का कार्यकर्ता प्रशिक्षण शिविर एवं सम्मेलन का आयोजन आज स्थानीय Congress भवन में किया गया था, जिसमें पार्टी की प्रशिक्षित टीम द्वारा पार्टी कार्यकर्ताओं को विपक्षी दलों की रणनीति से निपटने हेतु करीब तीन घंटे का प्रशिक्षण दिया गया। साथ ही Congress सांसद Rahul Gandhi द्वारा मणिपुर से मुंबई तक निकाली गई भारत जोड़ो न्याय यात्रा को जनता से मिल रहे प्रतिसाद के बारे में भी जानकारी दी गई। Congress के शहराध्यक्ष बबलू शेखावत की अध्यक्षता एवं पूर्व पालक मंत्री सुनील देशमुख व पूर्व महापौर विलास इंगोले की प्रमुख उपस्थिति में आयोजित इस बैठक में शहर Congress के सभी पदाधिकारी व कार्यकर्ता उपस्थित थे। मनपा आयुक्त देवीदास पवार की अध्यक्षता में शनिवार 16 मार्च को संपत्ति कर की नई अत्याधुनिक प्रणाली के संबंध में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर सभागृह में प्रशिक्षण कार्यक्रम लिया गया। इस बैठक में अतिरिक्त आयुक्त महेश देशमुख, मूल्य निर्धारक व संकलन अधिकारी नरेंद्र वानखडे, सहायक आयुक्त योगेश पीठे, भूषण पुसतकर, नंदकिशोर तिकले, धनंजय शिंदे, विवेक देशमुख सहित स्थापत्य कंसल्टंट प्राइवेट लिमिटेड Amravati के संचालक अमोल डोईफोड़े व विशेषज्ञ कर्मचारी आदि सहित अनेक विशेषज्ञ प्रशिक्षण देने हेतु उपस्थित थे। इस अवसर पर मनपा आयुक्त व अतिरिक्त आयुक्त महेश देशमुख ने संपत्ति कर की नई प्रणाली के संबंध में सभी मनपा कर्मचारियों को मार्गदर्शन किया। धर्मवीर छत्रपति श्री संभाजी महाराज बलिदान मास निमित्त श्री शिव प्रतिष्ठान हिंदुस्तान और श्रीमंत दगड़ू शेठ हलवाई चैरिटेबल ट्रस्ट इनके माध्यम से राजापेठ बस स्टैंड पर नया वाटर कूलर लगाया गया। श्री शिव प्रतिष्ठान हिंदुस्तान की ओर से हर साल अमरावती शहर में और पूरे महाराष्ट्र में धर्मवीर छत्रपति श्री संभाजी महाराज बलिदान मास का आयोजन किया जाता है। आज राजापेठ बस स्टैंड यहाँ पे शिव प्रतिष्ठान हिंदुस्तान और श्रीमंत दगड़ू सेठ हलवाई चैरिटेबल ट्रस्ट इनके माध्यम से वाटर कूलर देके प्रवासियों के लिए जल सेवा उपलब्ध कराई गई है। इस वक्त हुए कार्यक्रम में कर्ण धोटे इन्होंने धर्मवीर छत्रपति श्री संभाजी महाराज इनके बलिदान के बारे में उपस्थित सभी मान्यवरों को और धारकरियों को मार्गदर्शन किया। इस तरह शिव प्रतिष्ठान हिंदुस्तान के शहर प्रमुख श्री निषाद जी जोत तथा ज्येष्ठ समाज सेवक श्री लप्पी जाजोदिया, युवा स्वाभिमान के श्री सुनील राणा, ज्येष्ठ विधितज्ञ श्री प्रशांत जी देशपांडे और अर्पित भैया जाजोदिया इनके हाथों वाटर कूलर का पूजन कराकर वाटर कूलर की सेवा समर्पित की गई। वडाली वन परिक्षेत्र के एक जलकुंभ के पास शनिवार को मृत नर तेंदुआ सड़गिली हालत में मृत अवस्था में मिला। मृत तेंदुए की आयु करीबन आठ वर्ष बताई जाती है। शाम को वन विभाग के अधिकारी और कर्मचारियों की मौजूदगी में मृत तेंदुए का पोस्टमार्टम किया गया। बताया जाता है कि शनिवार को दोपहर तीन बजे के दौरान दक्षिण बडाली वनखंड दस परिसर में वन मजदूर राजू पिंजरकर और राजू काले हमेशा की तरह कृत्रिम जलकुंभ में पानी डालने के लिए जंगल में गए थे। तब उन्हें बुलबुल जलपात्र के पास बदबू आने से उन्होंने आसपास का निरीक्षण किया, तब उन्हें तेंदुआ दिखाई दिया। उन्होंने तत्काल घटना की जानकारी वरिष्ठों को दी और अधिकारियों का दल घटनास्थल आ पहुंचा। तब आगे की कार्रवाई की गई। दो तेंदुए की आपसी झड़प में इस तेंदुए की मृत्यु होने का अनुमान अधिकारियों ने लगाया है।
लोकसभा चुनाव का शनिवार को बिगुल बजते ही आचार संहिता लागू होने पर शनिवार की रात फ्रेजरपुरा थाना क्षेत्र में पुलिस उपायुक्त सागर पाटिल की मौजूदगी में नाकाबंदी कर कोम्बिंग ऑपरेशन चलाया गया। इस कोम्बिंग ऑपरेशन में सहायक आयुक्त कैलाश कुंडकर, क्राइम ब्रांच के निरीक्षक गोरखनाथ जाधव, फ्रेजरपुरा के निरीक्षक मनीष बंसोड़ के नेतृत्व में नांदगांव पेठ, बडनेरा, वलगांव और क्राइम ब्रांच यूनिट, शहर यातायात शाखा, क्यूआरटी व आरसीपी दल ऐसे कुल सात अधिकारी और छप्पन जवानों ने भाग लिया। इस अभियान के दौरान आठ कुख्यात तड़ीपार हिस्ट्री शीटरों को चेक किया गया। इसमें दो Amravati में ही दिखाई दिए। पुलिस ने उन्हें कब्जे में लेकर छह अवैध शराब व्यवसायियों के यहाँ छापे मारकर 40 लीटर गावटी शराब जब्त कर छह लोगों पर कार्रवाई की। साथ ही नाकाबंदी के दौरान बडाली पुल और यशोदानगर चौक में कुल छप्पन वाहनों की जांच की गई। इसमें 12 वाहनों पर कार्रवाई की गई। आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए इस तरह की कार्रवाई आगे भी जारी रखी जाने वाली है। पिछले दस दिनों से विदर्भ के सैकड़ों प्रकल्पग्रस्तों का उनकी मांगों के लिए जिलाधिकारी कार्यालय के सामने बेमियादी अनशन जारी था, लेकिन लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लागू होने तक सरकार द्वारा आश्वासन देने के बावजूद कोई निर्णय नहीं लिया। प्रकल्पग्रस्तों ने राज्य की फडणवीस शिंदे सरकार ने विश्वासघात किया, ऐसा रोष जताते हुए अपना आंदोलन शनिवार 16 मार्च को स्थगित कर दिया। प्रकल्पग्रस्तों का कहना था कि शीतकालीन अधिवेशन में हजारों प्रकल्पग्रस्तों ने Amravati से नागपुर विधान भवन पर लॉन्ग मार्च निकाला था। इस दौरान राज्य के उप मुख्यमंत्री Davendra Fadnavis ने प्रकल्पग्रस्तों के प्रतिनिधि मंडल के साथ दो दिन बैठक लेकर सकारात्मक निर्णय लेने के लिए 15 जनवरी 2024 तिथि तय की थी, लेकिन यह बैठक न होने से मजबूरन प्रकल्पग्रस्त किसानों ने 7 मार्च को Amravati के जिलाधिकारी कार्यालय परिसर में अनशन शुरू कर दिया था। जिले में मेलघाट के धारनी तहसील में आने वाले दादरा गांव की जिला परिषद शाला के आठवीं कक्षा के तेरह वर्षीय छात्र गोकुल सुखदेव सावरकर ने शनिवार को अपने खेत में कीटनाशक दवा प्राशन कर खुदकुशी का प्रयास किया। घटना की जानकारी मिलते ही छात्र के पिता और परिजनों ने उसे तत्काल धारनी के उपजिला अस्पताल पहुंचाया। इस घटना की जानकारी विधायक राजकुमार पटेल और धारनी पुलिस को मिलते ही वे उपजिला अस्पताल पहुंच गए। धारनी से 40 किलोमीटर दूरी पर स्थित आदिवासी बहुल इलाके के दादरा गांव के जिला परिषद शाला के छात्र ने जहर पीकर आत्महत्या का प्रयास करने की घटना से क्षेत्र में हड़कंप मच गया है। सूत्रों के मुताबिक गोकुल के पिता का किसी घरेलू कारण पर से अपनी पत्नी के साथ दोपहर के समय विवाद हो रहा था। इस विवाद के चलते वह गोकुल की मां से मारपीट न करे, इस मकसद से उसने यह हरकत की, ऐसा पुलिस ने अपने बयान में बताया। उसकी हालत खतरे से बाहर रहने के कारण रात उसे अस्पताल से छुट्टी दे दी गई।
जिले के अंजनगांव सुरजी तहसील के पांढरी खानमपुर गांव के प्रवेश द्वार के मुद्दे पर से गत सप्ताह में हुए आंदोलन के दौरान विभागीय आयुक्त कार्यालय परिसर में पुलिस पर किए गए भारी पथराव और वाहनों की तोड़फोड़ के मामले में जांच करने के लिए एक सदस्यीय समिति का गठन किया गया था। इस समिति की महिला अधिकारी ने इस प्रकरण की जांच करते हुए विस्तृत रिपोर्ट विभागीय आयुक्त को शुक्रवार 15 मार्च को सौंप दी है, लेकिन प्रशासन द्वारा इस रिपोर्ट को लेकर काफी गोपनीयता बरती जा रही है। बता दें कि आंदोलन के दौरान हुए पथराव में 27 पुलिस कर्मचारी और अधिकारी घायल हुए थे। साथ ही विभागीय आयुक्त कार्यालय के प्रवेश द्वार को भी नुकसान पहुंचाया था। अनेक सरकारी वाहनों पर पथराव कर उन्हें काफी नुकसान पहुंचाया। इसके बावजूद समिति की जांच रिपोर्ट गोपनीय रखी जा रही है। अब तक इस प्रकरण में आगे क्या कार्रवाई हुई यह भी बताया नहीं गया है। अपनी कक्षा में मेहनत कर अपने बल पर हमेशा अव्वल रहने वाली तथा डॉक्टर बनने का सपना रखने वाली जानवी कल इस दुनिया से रुखसत हो गई। जानवी परेशान थी अपने स्कूल के उन अनट्रेड टीचर्स के आरोपों से। उन्होंने इस ब्रिलियंट छात्रा पर नकल का आरोप लगाकर परीक्षा देते समय उसे टॉर्चर किया, सब बच्चे से अलग बैठाया, यह जताने की कोशिश की जानवी होशियार नहीं है, यह चीटिंग करती है, जिससे अत्यंत खिन्न होकर इस मासूम ने ऐसा फैसला लिया जिससे पूरे परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। जानवी ने आठ मंजिला इमारत से कूदकर अपनी जान दे दी, जिसके बाद इस प्रकरण में शिकायत दर्ज होने के बाद अब तक कोई मामला दर्ज नहीं हुआ और न ही कोई गिरफ्तारी हुई है। थानेदार श्रीमती पवार ने जांच जारी रखने की बात कही है। गाड़ियानगर पुलिस स्टेशन अंतर्गत एक प्रसिद्ध महाविद्यालय में एक छात्र के साथ उसके चार सीनियर विद्यार्थियों ने रैगिंग के नाम पर अश्लील बातचीत तथा बीच में समझाने आए एक विद्यार्थी की जमकर पिटाई किए जाने का मामला सामने आया है, जिसके चलते पुलिस ने मामले की गंभीरता को भांपते हुए तत्काल चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। ये सभी चार आरोपी Amravati के बताए गए हैं। शिकायतकर्ता छात्रा ने बताया कि महाविद्यालय में चल रहे प्रोग्राम के दौरान विगत 15 मार्च को अपने चार सीनियर विद्यार्थियों ने उसे बीच रास्ते में रोककर रैगिंग तथा अश्लील बातचीत करने के साथ ही बीच बचाव करने आए छात्र के एक मित्र के साथ भी उन चार सीनियर विद्यार्थियों ने जमकर पिटाई कर दी। घटना की जानकारी तत्काल गाडगेनगर पुलिस को दी गई। पुलिस ने मामला दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है।